जिसका जर्म हुआ है उसकी मृत्यू होना निश्चित है। हिंदू धर्म में आत्मा को अमर और अजर माना गया है। साथ ही कहा गया है कि किसी को भी अंतिम संसकार के बाद पीछे मुड़कर वापस नहीं देखना चाहिए। हिंदू धर्म के अनुसार माना जाता है कि आत्मा को शस्त्र काट नहीं सकते, आग जला नहीं सकते, वायू सुखा नहीं सकते और जल गला नहीं सकता। हमारे धर्मे में माना गया है कि अंतिम संसकार से लौटते समय पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए। उसके कुछ कारण यूँ बताए गए हैं हिंदु धर्म के 16 संसकार में आँखरी संसकार होता है 10 संसकार जिसकों अंतिन संसकार भी कहते हैं इस संसार में धर्ती पर अपना जीवन काल पूरा कर लेने के बाद इंसान की आत्मा जब वापस किसी दूसरे के शरीर में प्रवेश कर जाती है तब मृत शरीर का अंतिन संसकार कर दिया जाता है अंतिन संसकार में ब्रेद मंतरों के साथ शब को अगनी के हवाले कर दिया जाता है शास्त्र में बताया गया है कि अगनी में भस्म होने के बाद शरीर जिन पांच तत्वों से बना होता है उन्हीं में बिलीन हो जाता है लेकिन आत्मा को अगनी चला नहीं सकती इसलिए आत्मा का अस्तित्व देह के संसकार के बाद भी मौजूद रहता है इसलिए कुछ व्यक्तियों की आत्मा शरीर को त्याग देने के बाद भी यहां मौजूद रहती है इस वज़े से माना जाता है कि अगर आप पीछे मुड़कर देखते हैं तो वो आत्मा भी आपके पीछे पीछे आपके साथ चल देती है इसमें एक कारण ऐसा भी बताया गया है कि परिवार के आसपास भटकती आत्मा को अपने परिवार के साथ मौग बंदा हुआ होता है आत्मा के मौग रसित होने के कारण भी माना जाता है कि परिवार के किसी भी व्यक्ति को पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए इस कारण से इंसान को मुक्ती नहीं मिल पाती और वो अपने आखरी समय में परिवार के पास ही भटकता रह जाता है एक कारण है जीवित लोगों में प्रवेश का ड़क्त अगर आत्मा आपके पीछे पीछे चल रही होती है और आप मुड़कर उसको देख ले पिन है तब वो आत्मा आपके अंदर प्रवेश कर सकती है और आपको कश्ट भी पहुँचा सकती है इस वज़े से कहा जाता है कि कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए बच्चे आत्माओं के प्रभाव में बहुत जल्दी आ जाते हैं और बच्चों को इस बात का ग्यान भी नहीं होता कि उनको पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए इसलिए कहा जाता है कि बच्चों को शम्शान घाट में सबसे आगे रखा जाए ये थी अंतिम संसकार के बाद पीछे मुड़कर ना देखने के पीछे की रहस्ति की कथा ऐसी और कथाएं जानने के लिए जड़े रही है हमारे चानल के साथ वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेर और चानल को सब्सक्राइब करना मद भूरेगा मिलूँगे आपसे नेक्स वीडियो में तब तक प्लिक करें